Hello guys, welcome to YouTube channel thecivilbanda. आज की हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Influence Line Diagram बनाना ट्रस के लिए। इसके लिए हमें बेसिक तीन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ है हमारे पास कि हमें ILD बनाना आना चाहिए, Influence Line Diagram बनाना चाहिए रिएक्शन के लिए, किसी भी सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए। जैसे कि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है और यहाँ पे रिएक्शन आएंगी कब, जब हमारे पास कोई लोड होगा जो कि यहाँ से यहाँ तक मूव कर रहा है। तो जब लोड यहाँ से यहाँ तक मूव करेगा तो जो यहाँ पे रिएक्शन की वैल्यू है वो चेंज होगी। फॉर एग्जांपल अगर जो लोड यहाँ पे होगा तो रिएक्शन जो होगी वो वेट के बराबर होगी। मान लो ये दस किलो न्यूटन है तो यहाँ पे भी दस किलो न्यूटन होगी। जब ये लोड यहाँ पे पहुँच जाएगा बीच में तो यहाँ पे रिएक्शन पाँच रह जाएगी। जब ये यहाँ पे होगा तो, तो थोड़ी और कम हो जाएगी, और जब जिस सपोर्ट पे पहुँच जाएगा तो यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगी। तो मतलब जो रिएक्शन वेरी करेगी वो इस तरह से वेरी करेगी। तो मुलर ने हमें बताया था कि अगर जो हमें ILD बनाना है रिएक्शन के लिए तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे हमें रिएक्शन के लिए ILD बनाना है, जिस रिएक्शन के लिए बनाना है उसका सपोर्ट हटाएंगे, उसको यूनिट उठाएंगे, ठीक है, और जो बीम की, बीम की जो पोजीशन होगी वही हमारे पास ILD होगा। मतलब ये बीम है, यहाँ से हमने सपोर्ट उठाया, सपोर्ट हटाया, सपोर्ट हटाने के बाद इस एंड को हमने यूनिट उठा दिया, ठीक है, तो जो बीम ऐसा बनेगा यही हमारा ILD होगा। नेक्स्ट हमें पता होना चाहिए जो ट्रस होता है, ट्रस के मेंबर्स में दो तरह की फोर्सेस होती है, तो कंप्रेशन होता है, टेंशन होता है। तो अगर हमारे पास फोर्स इस तरह से है, इसको हम कहेंगे टेंशन, और हमारी फोर्स अगर जो अगेंस्ट है, मतलब अपोजिट है एक दूसरे से, तो इसे हम कहेंगे कंप्रेशन। देखने में यहाँ पे लग रहा है कि ये, ये दोनों फोर्स एक दूसरे को, आ, कि दबाने की कोशिश कर रही है, तो कंप्रेशन होना चाहिए, लेकिन जबकि यहाँ पे होगा टेंशन एंड वाइस वर्सा। ऐसा इसलिए है, देखो ये कोई मेंबर है, इस मेंबर पे हमने टेंशन फोर्स लगाई। अब इसकी टेंशन फोर्स लगाने के बाद अब हमने इसको देखा इस जगह पे, इस सेक्शन पे देखा कट करके, हमने ये वर्चुअली कट किया है, अभी रियलिटी में कट नहीं किया है। तो ये जो मेंबर है स्टेबल होना चाहिए। जब हमने कट किया था तब भी ये स्टेबल था, अभी भी ये स्टेबल होना चाहिए। अब यहाँ पे स्टेबल होने के लिए यहाँ पे कोई फोर्स ज़रूर लग रही होगी जो इस फोर्स को बैलेंस की होगी, ठीक है। सिमिलरली जो ये फोर्स होगी एफ, ठीक है, वही फोर्स यहाँ पे एफ लग रही होगी, क्योंकि हमने इसको वर्चुअली इमेजिनेशन में कट किया है, ये रियलिटी में कट नहीं किया है, तो स्टेबल होना चाहिए। तो हमारे पास कुछ फोर्स, फोर्स कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट होगी। तो अगर जो हम इसको ऐसे बना दें तो हमारे पास ये टेंशन फोर्स थी जिसकी वजह से जो इसके अंदर इंटरनल फोर्स आई वो इस तरह से आई। तो मतलब ये जो इस तरह की फोर्स होगी रिप्रेजेंट करेगी टेंशन फोर्स, एंड इसका अपोजिट इस तरह की फोर्स होगी हमारे पास कंप्रेशन फोर्स। तीसरा बेसिक पॉइंट जो हमें पता होना चाहिए ILD बनाने के लिए ट्रस के लिए, वो है method of section. Method of section हम यूज़ करते हैं किसी भी मेंबर में फोर्स निकालने के लिए। जैसे हमें कोई, ये कोई मेंबर है ओ ए, इसके अंदर हमें फोर्स निकालनी है, तो क्या करेंगे हम एक सेक्शन कट करेंगे इससे पास होता हुआ। उसके बाद क्या करेंगे हम, जैसे कोई हमारे पास लोड है, लोड मान लो इस जगह पे है, तो जिसकी वजह से रिएक्शंस आएंगी आर ए आर बी।
ठीक है, अब अब क्या होगा, हमने जब इसको कट किया तो हमें या तो लेफ्ट वाला सेक्शन देखना है या राइट वाला सेक्शन देखना है। प्रीफर हम वो करते हैं जिसके अंदर कम फोर्सेज हो, तो हम क्या करेंगे, इसमें लेफ्ट वाला सेक्शन देखेंगे, क्योंकि अगर जो हम राइट वाला सेक्शन देखेंगे तो यहाँ पे एक वेट ये भी आ जाएगा और ये रिएक्शन भी आ जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे लेफ्ट वाला सेक्शन देखेंगे। तो यहाँ पे हम इसको लेफ्ट वाला सेक्शन देखते हैं। अब हमने इसको इमेजिनेशन में ही कट किया है, तो मतलब कि अब जब हम इसको इमेजिनेशन में हटा देंगे तब भी ये ट्रस जो होगा ये स्टेबल ऐसे ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि ये नीचे गिर जाएगा। तो यहाँ पे कुछ फोर्सेज होंगी जो इसको स्टेबल किए हुए होंगी। ठीक है, वही फोर्स क्या होंगी, यहाँ पे ये एफ जो हमें निकालनी है, मान लो ये एफ ओ जी है, हमें ये निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, इस ट्रस का इक्विलिब्रियम देखेंगे। तो देखो जैसे एफ ओ जी है, ये मान लो थीटा है, तो F O G cos theta, F O G cos theta, ये क्या है, वर्टिकल फोर्स। ठीक है, और ये क्या है, आर ए, ये भी है वर्टिकल फोर्स, दोनों को बराबर करेंगे, यहाँ पे माइनस साइन आएगा, तो यहाँ पे हमारे पास एफ ओ जी आएगा। देखो ये भी हॉरिजॉन्टल फोर्स है, ये भी हॉरिजॉन्टल फोर्स है, तो यहाँ से हम एफ ओ जी मतलब ये निकाल सकते हैं। तो ये है मेथड ऑफ सेक्शन। अब मान लो अगर जो हमें ओ एफ ओ सी निकालना हुआ, एफ ओ सी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम हॉरिजॉन्टल फोर्स बैलेंस नहीं कर सकते क्योंकि ये भी हॉरिजॉन्टल है, ये भी हॉरिजॉन्टल है, और इसका जो कंपोनेंट आएगा वो भी हॉरिजॉन्टल आएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस पॉइंट के अबाउट मोमेंट बैलेंस कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये एफ ओ सी इंटू ये डिस्टेंस, ये बराबर होगा आर ए इंटू ये डिस्टेंस। देखो ये, ये जो फोर्स होगी ये भी यहाँ से निकल जाएगी और ये भी यहाँ से निकल जाएगी, तो सिर्फ एफ ओ सी का ही रिलेशन आएगा, तो हम यहाँ से एफ ओ सी भी निकाल देंगे। तो अब आते हैं हम I L D for trusses. तो हमें निकालना है I L D for member G B, मतलब जब लोड यहाँ से इधर तक जाएगा तो इस जी बी के अंदर फोर्स किस तरह से वेरी करेगी, ये हमें निकालना है। तो कुछ चीज़ें तो हम कॉमन सेंस से ही बना बता सकते हैं कि जैसे जब लोड इस जगह पे होगा तो जीबी के अंदर क्या लोड पड़ रहा होगा, क्या फोर्स आ रही होगी, कुछ भी फोर्स नहीं आएगी क्योंकि सारा का सारा जो ये लोड होगा ये सपोर्ट में चला जाएगा। तो यहाँ पे ज़ीरो, मतलब जीबी पे फोर्स क्या आएगी, ज़ीरो, जब लोड होगा यहाँ पे इस पॉइंट पे होगा। सिमिलरली जब लोड यहाँ पे पहुँच जाएगा ई पॉइंट पे, तो सारा का सारा लोड जो होगा ये सपोर्ट ले लेगा और इस जीबी पे कुछ भी नहीं आएगा। तो मतलब जीबी पे फोर्स कितनी होगी, जीरो, जब का जब कहाँ पे होगा लोड, ई पे। अब इसके बीच का समझना है, तो मान लो लोड हमारे पास अब डब्लू जो लोड है, यूनिट लोड है जो हमारे पास यहाँ पे है बी पे, तो यहाँ के इस लोड की वजह से यहाँ पे रिएक्शन आएगी आर ए और यहाँ पे आएगी आर ई। ठीक है, अब हम यूज़ करेंगे method of section. Method of section हम जब यहाँ पे कट करेंगे तो हमारे पास कुछ इंटरनल फोर्सेस शो होंगी। अब पहले तो हमें डिसाइड करना है कि हमें लेफ्ट साइड वाला चूज़ करना है या राइट साइड वाला चूज़ करना है। ऑब्वियसली हम राइट साइड वाला चूज़ करेंगे, क्यों? क्योंकि लेफ्ट साइड वाला चूज़ करेंगे तो यहाँ पे एक, दो और यहाँ पे इसकी अपनी इंटरनल फोर्सेज आएंगी, जबकि अगर जो हम राइट वाला सेक्शन चूज़ करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ रिएक्शन आएगी और इसकी इंटरनल फोर्सेज आएंगी। तो इधर वाला सेक्शन हटा देते हैं।
तो हम फोर्स को रिप्रेजेंट कर देते हैं। मान लो यहाँ पे फोर्स इस तरह से आ रही है, यहाँ पे आ रही है इस तरह से, यहाँ पे आ रही है इस तरह से। अब इन सब फोर्स को इस रिएक्शन से बैलेंस करना है। तो मान लो यहाँ पे जो थीटा है वो ये है, तो यहाँ पे जो फोर्स आ रही है एफ, वो F cos theta, F cos theta, F cos theta ये बराबर होगी इस रिएक्शन के आर ई, ठीक है, क्योंकि ये भी हॉरिजॉन्टल फोर्स है, ये भी हॉरिजॉन्टल फोर्स है। तो जो इसके अंदर फोर्स होगी वो क्या होगी, R E upon cos theta. और यहाँ पे थीटा देखें 45 डिग्री, क्योंकि ये भी सिक्स है, ये भी सिक्स है और ये भी सिक्स है, तो थीटा होगा 45 डिग्री। तो यहाँ पे आ जाएगा root two into R E. तो मतलब फोर्स के लिए ILD बनाने के लिए हम क्या करेंगे, रिएक्शन के लिए ILD बना देंगे यहाँ पे और उसको रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हमने फर्स्ट स्टेप में सीखा था कि रिएक्शन के लिए ILD बनाना, तो ई पॉइंट पे रिएक्शन के लिए ILD बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूनिट उठा देंगे, ठीक है, और यहाँ पे बना देंगे इसको ऐसे। रिएक्शन के लिए ILD बना दिया, ये, ये है यूनिट। लेकिन अब जब इसको रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये फोर्स के लिए ILD बन जाएगा, रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया इसको, ठीक है। अब ये पूरा वैलिड नहीं होगा, वैलिड इतना होगा जहाँ पे हमने फोर्स के लिए माना इसको। तो मान, हमने माना कि यहाँ पे फोर्स था तो सिर्फ यहाँ तक के लिए वैलिड होगा ये, ठीक है, इस पॉइंट तक के लिए, आगे के लिए वैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो हमारे पास जो, जो हमारे पास बी तक के लिए ILD आया वो क्या है, ज़ीरो से यहाँ तक के लिए, ठीक है। अब जो ये है ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, मतलब कंप्रेशन है टेंशन है। तो देखो यहाँ पे ये है तो इसका कॉम्प्लीमेंट ये होगा, तो मतलब ये दूसरे को दबा रहा है, दबा रहा है मतलब हमें लग रहा है कंप्रेशन, लेकिन हमने देखा था कि जब इस तरह से होती है तो इसे टेंशन कहते हैं और टेंशन को हम पॉजिटिव लेते हैं, तो आ गया पॉजिटिव, ठीक है। अब हमें ये भी चेक करना है कि ये कितना होगा, तो इसको हम चेक ऐसे करेंगे कि देखो six twelve eighteen twenty four, twenty four में ये रूट टू उठा है, ठीक है, तो सिक्स, सिक्स में कितना उठेगा, क्योंकि बी पे देखा था ना हमने, सिक्स में उठेगा root two by twenty four into six, root two by four, तो ये होगा ordinate root two by four जो कि होगा पॉजिटिव, ठीक है। अब हम देखते हैं कि लोड मान लो हमारे पास सी पे पहुंच गया, जब लोड सी पे आया तो यहाँ पे रिएक्शन आएगी आर ए और रिएक्शन आर ई, ठीक है। अब हमें एफ जी, इसके अंदर बी जी के अंदर हमें देखना है, जी बी के अंदर हमें देखना है कितनी फोर्स आएगी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मेथड ऑफ सेक्शन यूज़ करेंगे। मेथड ऑफ सेक्शन यूज़ करने के बाद हमें डिसाइड करना है लेफ्ट की राइट। देखो हमें लेफ्ट वाला सेक्शन यहाँ पे चूज़ करना ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि इधर फोर्सेज ज़्यादा है, इधर कम है, तो हम इसको हटा देंगे, सिर्फ लेफ्ट वाला एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पे जब फोर्स को हमने ऐसे एज्यूम किया तो अब इसको फोर्स को बैलेंस करते हैं इससे, वर्टिकल फोर्स को बैलेंस करते हैं। यहाँ पे देखो ये हॉरिजॉन्टल है, ये हॉरिजॉन्टल है, इनका कोई कंपोनेंट नहीं आएगा वर्टिकल में। तो यहाँ पे एफ का कोस थीटा कंपोनेंट जब देखेंगे, एफ कोस थीटा ये बराबर होगा रिएक्शन एट आर ए, ठीक है। तो एफ आएगा हमारे पास R A upon cos theta, और cos theta theta forty five degree है तो ये हो जाएगा रूट टू। तो अगर जो हमें अगर जो अब एफ जी बी निकालना है किस केस में, जब लोड है सी पे, तो हम क्या करेंगे, रिएक्शन एट आर ए बनाएंगे, उसको रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे, वही हमारा आंसर होगा। अब यहाँ पे पहले देखना है कि साइन क्या होगा इसका। देखो यहाँ पे क्या है, इसको खींच रहा है तो ये हमें टेंशन लग रहा है, लेकिन ये क्या होगा, रिप्रेजेंट क्या करता है, ये जो अपोजिट वाले होते हैं कंप्रेशन, कंप्रेशन मतलब नेगेटिव, तो मतलब सी पे जब होगा लोड तो ये नेगेटिव रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। वो कितना होगा वो देखते हैं। अब हमें एफ निकालने के लिए आर ए पे ILD बनाना पड़ेगा, वो भी कंप्रेशन में। तो आर ए पे ILD बनाने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ ऐसे यूनिट उठाएंगे, यूनिट उठाने के बाद हम इसको ऐसे मिला देंगे इसको, ये होगा R R A reaction I L D at I L D for reaction R A, लेकिन उसको रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे हम, ठीक है। तो ये बन जाएगा हमारे पास, रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे थोड़ा सा बढ़ जाएगा ये, फिर ऐसा आएगा, ठीक है। तो ये बन गया एफ के लिए। तो हमने बी पे देखा था जीरो था, ठीक है, और हम इसको ऐसे मिला देंगे, ठीक है। हमने देखा सी, सी के लिए हमने देखा ये, तो सी के लिए हमने देखा यहाँ पे आएगा ये, और बी पे हमारे पास क्या है इतनी, तो हम बी को सी से मिला देंगे, हमारे पास आ जाएगा ये। देखो हमारे पास फोर्स की ये equation root two R A कब वैलिड है, जब लोड हमारे पास सी पे है, तो हम आर ए बनाएंगे, और ये सिर्फ वैलिड तब होगी जब सी, सी पे लोड होगा, तो इसके पहले ये वैलिड नहीं है, ठीक है, इससे पहले वैलिड नहीं है, सिर्फ यहाँ तक वैलिड है। तो हमने यहाँ तक का बना दिया, बी तक का हमने पहले बना ही दिया था, ठीक है, उन दोनों को मिला देंगे, हमारे पास आ जाएगा ये। अब देखना है हमें कि ये जो लेंथ है ये कितनी होगी, तो उसके लिए फिर से यूनिटरी मेथड। देखो टोटल ये कितना था 24, तो 24 लेंथ में ये रूट टू, रूट टू उठा था, ठीक है। अब ये क्या है सी, सी कितनी दूर है यहाँ पे से 12 पे, ठीक है, तो 12 लेंथ में कितना उठेगा रूट टू बाई टू, तो ये जो ऑर्डिनेट होगा ये रूट टू बाई टू होगा, ठीक है। अब यहीं पे हम देखेंगे कि इसको पहले डायग्राम को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। अब अगर जो हम लोड अगर जो डी पे होगा तो उस टाइम पे जो ऑर्डिनेट होगा ये, ये कितना होगा, सिंपल ही बात है, यहाँ से यहाँ तक है ट्वेल्व, ट्वेल्व में ये राइज हो रहा है रूट टू बाई टू, तो ये सिक्स में कितना राइज होगा, तो सिक्स में राइज होगा root two by four, four, ये होगा नेगेटिव, ये होगा पॉजिटिव। तो फाइनली हम इसको ऐसे देख सकते हैं कि जब लोड यहाँ पे होगा तो फोर्स होगी ज़ीरो इसके अंदर, उसके जैसे जैसे लोड बी तक पहुँचेगा तो इसके अंदर जो फोर्स होगी वो बढ़ने लगेगी, कितनी बढ़ेगी, रूट टू बाई फोर तक बढ़ेगी। उसके फिर जब जैसे जैसे फोर्स इधर की साइड यहाँ पे आने लगेगा तो जो लोड होगा, जो इसके अंदर फोर्स होगी वो कम होने लगेगी, और इस पॉइंट तक हाफ तक फिर ये ज़ीरो पहुँच जाएगी, हाफ तक, या फिर हम वो देख लेंगे सिमिलर ट्रायंगल से, ठीक है, कुछ देर पे ज़ीरो हो जाएगी। और उसके बाद जब ये लोड आगे बढ़ेगा, ठीक है, तो इसी के अंदर फोर्स कंप्रेशन में चेंज हो जाएगी, और कंप्रेशन में चेंज होते होते सी पॉइंट तक ये नेगेटिव में पहुंच जाएगी, मतलब कंप्रेशन में सबसे मैक्सिमम पे पहुंच जाएगी। और उसके जब ये लोड यहाँ से निकल के आगे बढ़ने लगेगा तो फिर ये कंप्रेशन से भी कम होती रहेगी, कम होती रहेगी, और जब यहाँ पे पहुँचेगा यहाँ पे पहुँचेगा तो जी बी के अंदर फोर्स जीरो हो जाएगी। तो 2010 में आया हुआ क्वेश्चन, तो इस प्रेट ट्रस के लिए हमें ILD बताना है कौन सा सही होगा। ठीक है, जब ये सेंट्रल, जैसे यहाँ पे देखते हैं, जब ये सेंट्रल जो इसका मेंबर्स होते हैं ये इस तरह से होता है तो इसको हम कहते हैं प्रेट ट्रस। लेकिन अगर जो इस तरह से होता नीचे की साइड तो इसको हम कहते हैं हाउस ट्रस। तो अब प्रेट ट्रस के लिए हमें निकालना है ILD किस तरह से होगा। अब क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है तो ऑब्जेक्टिव की तरह ही अप्रोच करेंगे, हमें बीसी के अंदर ILD निकालनी है। तो देखो इस पॉइंट पे होगा तो जीरो होगी इसके अंदर फोर्स, यहाँ पे होगा तब भी जीरो होगी। देखो जब लोड हमारे पास यहाँ पे आ गया तो बीसी के अंदर हम देखेंगे बीसी एक, एक वर्टिकल है और यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल ऐसे मेंबर जा रहा है, तो ये क्या होगा, जीरो मेंबर होगा। क्यों? क्योंकि इसको बैलेंस करने के लिए, वर्टिकल बैलेंस करने के लिए यहाँ पे कोई फोर्स नहीं है यहाँ पे, तो इसलिए यहाँ पे अगर जो लोड हमारे पास यहाँ पे होगा तो ILD यहाँ पे भी जीरो होगा। ऐसे ही जब लोड यहाँ पे होगा तब भी यहाँ पे जीरो होगा, ठीक है। लेकिन जब लोड सी पे होगा तो सारा का सारा लोड, जैसे डब्लू है तो सारा का सारा लोड डब्लू में ही आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको बैलेंस करने के लिए इस जॉइंट पे सिर्फ ये वेट यहाँ पे ये है, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल में नहीं जाएगा। तो यहाँ पे टोटल फोर वन ये इस तरह से उठ जाएगा, तो यहाँ से इसको मिला देंगे और यहाँ से इसको मिला देंगे, तो इसका आंसर होगा ये। सो 33 का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। So that's all for this lecture. I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर जो वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि अगर आपको कोई डाउट हो। Thank you.